नमस्कार, मैं amrutakhanvilkar. आज मैं अपनी कुछ सहेलियों से मिली। इन सहेलियों का एक कार्यक्रम था जिसमें उन्होंने मुझे चीफ गेस्ट की हैसियत से बुलाया था। वैसे तो ये आमंत्रण मैं टालना चाहती थी, लेकिन जब ये कार्यक्रम खत्म हुआ तो मुझे ऐसा लगा कि अगर मैं इस कार्यक्रम में नहीं जाती तो मैं एक बहुत ही खूबसूरत अनुभव से वंचित रह जाती। अगर मैं आपसे कहूँ कि ये सभी महिलाएं ब्रेस्ट कैंसर की शिकार रह चुकी है तो क्या आप मेरा विश्वास करेंगे? जी हाँ, इनमें से कईयों की सर्जरी, रेडिएशन, यहाँ तक कि कीमोथेरेपी भी हो चुकी है। लेकिन जब इन्होंने अपने कार्यक्रम में मेरा दिल से स्वागत किया तो इनका जोश और उत्साह देख के मैं बस दंग रह गई। अवसर था Aastha breast cancer support group की शेयरिंग मीटिंग का, जहां पर नए पुराने पेशेंट्स आकर एक दूसरे के साथ अपना अपना अनुभव बांटते हैं, सुख दुख बांटते हैं। अब मुझे लगा था कि मैं वहां जाऊंगी और वहां पर बीमार, दुखी औरतें और परेशान रिश्तेदार पाऊंगी, लेकिन यहाँ तो नई जिंदगी का स्वागत हो रहा था।
जे टाळणे अशक्य।
और ये महिलाएं कैंसर से दूर भागने वाली नहीं, बल्कि कैंसर के साथ दोस्ती कर, हाथ मिलाकर आनंद यात्रा पे निकली हुई सहेलियां थी। और उनकी ये यात्रा सिर्फ कुछ ही सालों की नहीं, बल्कि 15-15, 20-20 सालों की है। एक सहेली के ऑपरेशन का जन्मदिन था। वो कह रही थी कि वो हर साल मनाती है।
शुरू शुरू में लगता था जो भी कुछ 2-3 साल बचे हैं कट जाएंगे, पर अब तो 20 साल हो गए और वो भी मस्त।
फिर फट से एक ने बोला, अरे तो क्या हुआ अगर 20 साल हो गए, मेरे भी तो 18 साल हो चुके। मैंने उनसे कहा कि आप तो कैंसर की पेशेंट लगती ही नहीं है। तब सभी ने हंसकर मुझसे कहा,
हम कैंसर की पेशेंट नहीं, हम तो कैंसर की सहेलियां हैं।
कैंसर ने ही हमें जिंदगी जीना सिखाया है, वरना संसार का चक्र तो शुरू ही रहता। कभी बच्चे, त्योहार, शादी ब्याह, तो कभी मेहमान नवाजी। खुद के लिए जैसे वक्त ही नहीं मिलता था। सबके लिए पकाए लेकिन खुद अंत में खाए, और अगर ना बचे तो ना खाए। मैं जानती हूँ कि आज ये हस्ती खिलखिलाती दिखती है, लेकिन शुरुआत का दौर तो बहुत ही मुश्किलों से गुजरा होगा। घर की चिंता, परिवार की चिंता, छोटे छोटे बच्चों की चिंता। एक सहेली ने बताया कि जब वो ऑपरेशन के लिए अपने घर से निकल रही थी तो उसकी 14 साल की बेटी ने चुपके से उसे एक कागज़ दिया और कहा, माँ अस्पताल जाकर पढ़ना। जब अस्पताल जाकर मेरी सहेली ने वो कागज़ खोला तो उसके आंसुओं का बांध फूट पड़ा, क्योंकि उसकी 14 साल की बेटी ने उसके लिए एक बेहद ही खूबसूरत कविता की थी। प्रिय आई, तुम्हारे मन में छुपी भावनाओं को मैं पहचानती हूँ, क्योंकि तुम्हारे पीछे छुपकर ही मैंने पूरी दुनिया देखी है। कितना भी बड़ा संकट क्यों ना आए, तू कभी ना डगमगाई है। तेरे मनोधैर्य से करती हूँ ईर्ष्या, ये नाव अब गोते खा रही है। तुझे पता है माँ, इस दुनिया में बहुत मुश्किलों का सामना करना है, पर माँ, जीवन के इस युद्ध को हम सबको मिलकर ही लड़ना है। सच में तो ये सब बहुत मुश्किल है, पर हम कभी न डगमगाएंगे। हमारे पास अखंड प्यार की ताकत है। इस क्षण में मैं क्या बोलूं कुछ सूझ नहीं रहा है। तुम्हारे प्रति मेरा प्रेम शब्दों में घुल गया है। सिर्फ इतना ध्यान रखना माँ, तुम्हारे पुण्य कर्म के बल पर सब कुछ सही होने वाला है। भगवान भी मजबूर होकर तुम्हें बहुत सुख देने वाला है। तुम्हारी प्यारी बेटी अनु। ये मेरी एक और प्यारी दोस्त है, डॉक्टर चारुलता बापे।
जब परिवार में किसी को कैंसर हो जाता है तो पूरा घर हिल जाता है।
बिल्कुल, मैं आपको बताऊं, ये भी उस दिन मेरे साथ उस मीटिंग में मौजूद थी और महिलाओं की शंकाओं का समाधान कर रही थी और उन्हें मार्गदर्शन भी कर रही थी।
इस माध्यम से हमें दुनिया को ये बताना है कि कैंसर का निदान जल्द से जल्द होना बहुत ज़रूरी है, तभी इस पर नियंत्रण आ सकता है, इसका डर कम हो सकता है।
लेकिन कीमोथेरेपी, रेडिएशन से पेशेंट्स को डर तो ज़रूर लगता होगा।
लगता तो है, कितनों को लगता है कि रेडिएशन की वजह से सब कुछ जल जाता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। हल्की सी इरिटेशन होती है। कीमोथेरेपी की सिर्फ कल्पना से कितनों की नींद हराम हो जाती है। फिर मुझे उनका घंटों काउंसलिंग करना पड़ता है।
लेकिन कीमोथेरेपी से बाल झड़ते हैं, उसका क्या?
सही है, कीमो के बाद सुबह उठकर देखो तो तकिए पर बालों का गुच्छा, सांसें जैसे कि थम जाती है।
एक पेशेंट ने तो सुबह उठकर खुद ही अपने सारे बाल काट दिए, मानो भगवान को अर्पण कर दिए हो। ये देखकर उसकी बेटी उससे लिपट कर बोली, माँ तुम कितनी क्यूट लग रही हो।
बाल तो तुरंत आने लगते हैं और वो भी पहले से बेहतर, जैसे किसी नवजात बालक के मुलायम बाल।
उन दिनों हम लोग पिकनिक पर गए थे। बारिश की वजह से सभी तरफ हल्की हल्की घास उगाई थी। दूर के एक पहाड़ को देखकर मेरी 8 साल की भांजी बोली, वो देखो बुआ जी के सर जैसा पहाड़ दिख रहा है।
मेरे कितने पेशेंट ने पोज दे देकर उन दिनों की कितनी सारी फोटोएं खिंचवाई है। पहले गंजा सर, फिर बॉय कट, फिर बॉब कट, फिर स्टेप कट और फिर से सुंदर सी चोटी।
सच में कैंसर ने इन्हें हंसना सिखाया, और सिर्फ हंसना ही नहीं बल्कि जिंदगी के हर पल का आनंद लेना सिखाया।
हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर जब मैं घर जा रही थी और गाड़ी में बैठी तो अचानक ही रिमझिम बारिश शुरू हो गई। मुझे वो बारिश इतनी पसंद आई और मुझे एहसास भी हुआ कि अरे, यह बारिश का इस तरह से आनंद तो मैंने आज तक कभी लिया ही नहीं। और फिर मैंने यह सीख लिया कि हर छोटी छोटी चीजों में मुझे किस तरह आनंदित रहना है, अपने मन को किस तरह से खुश रखना है।
जो कुछ भी मैं देख रही थी वो अद्भुत था, अपूर्व था। मुझे लगता था कि कैंसर मतलब सब कुछ समाप्त, यही तो मेरी भावना थी। पर यहां तो ये कह रही थी,
अच्छा हुआ मुझे कैंसर हो गया, मैंने जीवन का आनंद लेना सीख लिया।
चित्ते प्रसन्ने भुवनम प्रसन्नम, चित्ते विषण्णे भुवनम विषण्णम, ऐसे कितने सारे श्लोक मैं जिंदगी भर पढ़ाते आई हूँ, लेकिन इनका सही अर्थ कैंसर होने के बाद ही मुझे पता चला।
मेरी सर्जरी के बाद तीसरे दिन शास्त्रीय संगीत की एग्ज़ाम थी और सबके मना करने पर भी मैं चली गई और एग्ज़ाम होने के बाद मैं बेहोश होकर गिर पड़ी। बाद में डॉक्टर ने बताया कि वो जानलेवा हो सकता था, लेकिन मुझे बिल्कुल डर नहीं था। मैं कैसी मरती, तब शास्त्रीय संगीत मेरे साथ था और आज भी मेरे साथ शास्त्रीय संगीत है बिल्कुल।
एक पेशेंट ने कहा,
कैंसर तो सिर्फ बहादुर औरतों को होता है।
लेकिन हमें कैंसर की राह क्यों देखनी है, क्यों ना हम अभी से जीना सीखें।
पर इसके लिए हमें अपने शरीर की ओर ध्यान देना होगा।
ऐसी लाइफस्टाइल अपनाएं कि कैंसर हो ही नहीं। और अगर शरीर में इतना सा भी बदलाव हो तो प्लीज उसे नजरअंदाज बिल्कुल मत कीजिए।
कैंसर का अगर जल्दी निदान हो तो वो करीब करीब पूरी तरह से ठीक हो सकता है।
अब उसके लिए हमें क्या करना होगा?
अपने स्तन का नियमित चेकअप, वक्त पर मैमोग्राफी, पैप स्मीयर एवं HPV testing और जरा भी शंका आए तो तुरंत अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए।
अब देखिए, मैं आई थी यहाँ इन्हें मार्गदर्शन करने के लिए, लेकिन मैं ही खुद यहाँ से बहुत कुछ सीख कर जा रही हूँ। मैंने एक ऐसा अनुभव पाया जो मैं जिंदगी भर भूल नहीं सकती। अच्छी लाइफस्टाइल और नियमित चेकअप से हम अपनी जिंदगी निरामय गुजार सकते हैं। अगर दुर्भाग्य से किसी को कैंसर हो भी गया तो आज बड़ी अच्छी ट्रीटमेंट्स उपलब्ध है। आधुनिक विज्ञान और मन की शक्ति, इन दो हथियारों से हम महिलाएं किसी भी संकट का डटकर सामना कर सकती हैं। मैं ये बात कभी नहीं भूलूंगी, आप भी मत भूलना।